Everyone, welcome to our channel. आज इस चैनल पे आपको अभी तक बहुत सारे स्टेट के बारे में हम बता चुके हैं, उसके इंपॉर्टेंट जो भी फैक्ट्स हैं। तो आज के इस सीरीज़ में मध्य प्रदेश के बारे में आपको बताने जा रहे हैं। एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है ये भी, मध्य प्रदेश। इसके बारे में कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है किसी भी एग्ज़ाम में, तो इसको काफ़ी अच्छे से पढ़िएगा। इसमें जितनी भी चीज़ें मैं बताऊंगी वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके सारे एग्ज़ाम्स के लिए। तो मध्य प्रदेश की राजधानी आप जानते हो भोपाल में है, इसकी राजधानी भोपाल है। और मध्य प्रदेश का स्थापना जो है वो 1 नवंबर 1956 को किया गया था। इसके मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल और मुख्य न्यायाधीश हैं मोहम्मद रफ़ीक। ये चीज़ तो हमेशा याद रखिएगा कि, और इसके लिए हम अलग से वीडियो भी आपके लिए लेकर आए थे। मुख्यमंत्री और गवर्नर की वीडियो है, आप प्लेलिस्ट में जाकर देखिएगा, वहाँ पे मिल जाएगा आपको, वहाँ से देख के आप उसको रिवाइज कर सकते हैं। मध्य प्रदेश में लोकसभा सीट 29 हैं और राज्यसभा सीट 11 हैं। विधानसभा सीट यहाँ पे 230 है। इसके 5 पड़ोसी राष्ट्र हैं जो कि महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और गुजरात। मतलब मध्य प्रदेश की जो सीमा है वो महाराष्ट्र से लगती है, छत्तीसगढ़ से, उत्तर प्रदेश से, राजस्थान से और गुजरात से। आप अच्छे से इस वीडियो को देखिएगा और इसकी पीडीएफ भी हम टेलीग्राम ग्रुप पे आपको प्रोवाइड कर देंगे, आप वहां से इसका रिवीजन कर सकते हैं, अपने पास रख सकते हैं, इसका नोट्स बना सकते हैं। ये आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल साबित हो सकता है। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ रहेगा, वहाँ से आप जुड़ जाइएगा। अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना हो तो हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है, टेलीग्राम ग्रुप है और इंस्टाग्राम ग्रुप है, आप वहाँ जुड़ सकते हो। फेसबुक का भी लिंक नीचे दिया हुआ रहेगा, वहाँ से भी जुड़ के आप हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। आगे देखते हैं राष्ट्रीय फल, यहाँ का मैंगो है, आम। राष्ट्रीय पेड़ जो है वो बनियान ट्री है और राष्ट्रीय फूल ये वाइट लिली को वहाँ का राष्ट्रीय फूल कहा जाता है। कर्क रेखा भारत के मध्य प्रदेश से होकर गुजरती है, ये भी एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, तो ये मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। जो कर्क रेखा है वो भारत के 8 राज्यों से होकर गुजरती है, आप बहुत सारे लोग ये सब जानते भी होंगे। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, ये 8 राज्य हैं टोटल जहाँ से कर्क रेखा गुजरती है। तो इसको पूरा रट्टा मार जाइए, इससे काफ़ी क्वेश्चन पूछे भी जा सकते हैं कि कर्क रेखा भारत के किस राज्य से होकर गुजरती है। तो ये मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम से होकर गुजरती है। आगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो अभी रिसेंटली ये तैयार किया गया है। मध्य प्रदेश के बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में भारत की पहली hot air balloon wild life safari launch की गई है। तो ये भी काफ़ी एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है।
अगला देख लेते हैं मध्य प्रदेश के नेशनल पार्क्स। यहाँ पे कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? तो यहाँ पे है Kanha national park, Bandhavgarh national park, Madhav Mandla plant fossil, Panna, Sanjay, Satpura, Van Vihar और पेंच, जिसको प्रियदर्शनी भी कहा जाता है। तो इतने यहाँ पे नेशनल पार्क्स हैं, काफ़ी रिच प्लेस इसको कहा जाता है। एक और बता, बात बता दूं मैं, मध्य प्रदेश को इंडिया का हार्ट कहा जाता है, मतलब ये भारत का दिल कहते हैं मध्य प्रदेश को, तो काफ़ी अच्छा प्लेस माना जाता है इसको। अगला है माउंटेन्स। यहाँ पे कौन-कौन से माउंटेन हैं? तो सतपुड़ा रेंज है यहाँ पे, धूपगढ़ है, विंध्य रेंज है, और हाईएस्ट जो माउंटेन है यहाँ पे, हाईएस्ट माउंटेन रेंज या हाईएस्ट पीक आप कह सकते हो, वो महादेव है। याद रखिएगा मध्य प्रदेश में महादेव ये हाईएस्ट पीक है। इसके अलावा पंचमढ़ी और अमरकंटक ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट माउंटेन्स हैं जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। आपको मैं बता दूं यहाँ पे एक हज़ार से ज़्यादा माउंटेन्स हैं, लेकिन जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं वही सारी चीज़ें हम आपके लिए सेलेक्ट करके ले आए हैं, तो वही पूछे जाते हैं। यहाँ पे सतपुड़ा रेंज है, धूपगढ़ है, विंध्य रेंज है, ये दोनों रेंज ज़रूर याद रखिएगा। ये प्लेचू रेंज है एक्चुअली, सतपुड़ा और विंध्य रेंज, और हाईएस्ट जो पिक होता है यहाँ पे वो महादेव है। पंचमढ़ी और अमरकंटक यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छे प्लेसेस हैं जो घूमने के लिए काफ़ी प्रचलित हैं। यहाँ पे देख लेते हैं रिवर्स। रिवर्स में नर्मदा यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट नदी है जो भारत की पांच सबसे बड़ी नदियों में से एक है। गंगा सबसे बड़ी नदी मानी जाती है, तो ये नर्मदा भी काफ़ी बड़ी नदी है, मतलब पांच सबसे बड़ी नदियों में से नर्मदा को माना जाता है और ये अरब सागर में जाकर गिरती है। ये एक्चुअली अमरकंटक से निकलती है और अरब सागर में जाकर मिलती है, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैक्सिमम जो इस मतलब प्लेचू रेंज में आप देखोगे मैक्सिमम नदियाँ जो है वो ईस्ट की तरफ जाती हैं, लेकिन ये सिंगल, इसके अलावा ताप्ती भी एक ऐसी नदी है यहाँ पे, मतलब नर्मदा और ताप्ती ये दो ऐसी नदियाँ हैं जो अरब सागर में जाकर मिलती हैं, मतलब वेस्ट की तरफ जाती हैं। मैक्सिमम नदियाँ ईस्ट की तरफ जाती हैं, लेकिन ये दोनों नदियाँ एक्सेप्शंस हैं जो ईस्ट की तरफ जाती हैं, तो ये याद रखिएगा। और नर्मदा पे दो परियोजनाएं, बांध परियोजनाएं बनाई गई हैं, उनका नाम मैंने यहाँ मेंशन कर दिया है, उनको भी याद रखिएगा। इंदिरा गांधी बांध परियोजना और सरदार सरोवर बांध परियोजना। यहाँ पे और नदियाँ हैं चंबल, सोन, ताप्ती, बेतवा, तवा, सिपरा, माही, काली सिंधु, केन, तमसा और पार्वती। ये सारी इंपॉर्टेंट नदियाँ हैं यहाँ पे। इसके अलावा भी बहुत सारी नदी हैं, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है। इसमें दो नाम जरूर याद रखिएगा, नर्मदा और ताप्ती, ये दोनों जाके अरब सागर में मिलती हैं। अगला है यहाँ पे कौन-कौन से इम्पोर्टेंट प्लेसेस हैं, तो यूनेस्को जो है यहाँ के चार पांच प्लेसेस को उन्होंने वर्ल्ड हेरिटेज घोषित किया है, जिसमें है खजुराहो टेम्पल। ये नंबर वन पे है खजुराहो टेम्पल। वहाँ की कलाकृतियाँ काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं और ये एक हेरिटेज साइट है खजुराहो। और सांची स्तूप, यहाँ पे बौद्ध स्तूप है जो काफ़ी उस पर अच्छी कलाकृति की हुई है, सांची स्तूप उसका नाम है। केव ऑफ भीमबेटका, जो भीमबेटका की पहाड़ी है वहाँ पे जो भी केव्स हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है घूमने के लिए। उज्जैन टेम्पल, ये भी बहुत प्रसिद्ध है। और मांडू, मांडू वहाँ पे एक जगह है जो काफ़ी खूबसूरत है। तो ये सारे प्लेसेस जो हैं ये घूमने के लिए विजिटेड प्लेसेस काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेस है। इसमें खजुराहो टेम्पल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे देख लेते हैं यहाँ पे कौन-कौन सी नई परियोजनाएं लॉन्च की गई हैं। तो यहाँ पे बहुत सारी परियोजनाएं आई हैं, जिसमें आपको बता दूं मैं, एक जिला एक शिल्प अभियान, एक जिला एक शिल्प अभियान यहाँ पे शुरू किया गया है। जीवन शक्ति योजना लाया गया है। एक मास्क अनेक जिंदगी योजना, ये कोरोना से बचने के लिए है। निष्ठा विद्युत मित्रा, निष्ठा विद्युत मित्र योजना। इसके अलावा किल कोरोना अभियान, ये भी कोरोना से बचने के लिए किया गया है। और श्रम सिद्धि योजना, श्रम सिद्धि योजना लाया गया था जो बेरोजगार लोग हो गए थे उनको रोजगार, रोजगार देने के लिए। इसके अलावा उनके रोजगार के लिए रोजगार सेतु, जो कुशल श्रमिक हैं उनके लिए ये लाया गया था रोजगार सेतु। इसके अलावा संकल्प योजना, फिर आपके द्वार ये योजना लाया गया है। हमारा घर हमारा विद्यालय, ये एजुकेशन सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए ये लाया गया हमारा घर हमारा विद्यालय। युवा स्वाभिमान योजना, जनधन योजना, गंदगी भारत छोड़ो स्कीम, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। गंदगी भारत छोड़ो, जैसे स्वच्छ भारत अभियान देश के लिए चलाया जा रहा है, वैसे ही मध्य प्रदेश ने गंदगी भारत छोड़ो स्कीम चलाया है। सबको रोजगार मिलेगा योज-, योजना, टॉप पेरेंट ऐप, ये एक ऐप लॉन्च किया गया है। रोको टोको अभियान, ये बनाया गया है कोरोना के लिए, रोको टोको। तो देख रहे हो आप कोरोना से रिलेटेड यहाँ पे बहुत सारे अभियान चलाए गए थे और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जितने भी रोज, अ, योजनाएं थी यहाँ पे मध्य प्रदेश से रिलेटेड वो सब हम आपके लिए लेकर आए हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, उससे आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं और पूछ सकते हैं। इसके अलावा आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको और क्या चीज़ चाहिए, किस तरह की वीडियोज़ आपको चाहिए। ये हमें अच्छा लगता है अगर आप कमेंट करते हो तो। Thank you for watching.